जब बच्चों के सामने ये हेडिंग आ जाती है what must we add to dash to get dash, मतलब यहाँ पे कोई नंबर होता है, यहाँ पे कोई एक्सप्रेशन होता है, यहाँ पे भी तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं इसमें कैसे कैसे सॉल्व करें, इसे प्लस किया जाए या माइनस किया जाए, ये बच्चों के मन में क्वेश्चन होता है। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपका ये डाउट पूरा कंप्लीट सॉल्व होने वाला है। वीडियो को एंड तक देखना, स्किप नहीं करना, बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट मैं आपको बताने वाला हूँ। ऐसे क्वेश्चन में क्या करना पड़ेगा, what must we add to dash to get dash. तो आपको क्या करना पड़ेगा कि जो गेट के बाद नंबर होगा वो आपको फर्स्ट पे लिखना पड़ेगा और जो गेट से पहले नंबर होगा वो आपको सेकंड स्थान पे लिखना होगा। उसके बाद क्या करना होगा, यहाँ पे प्लस या माइनस लिखा होता हुआ ऐड है, लेकिन यहाँ पे ऐड नहीं करना, आपको करना है subtraction. ये बातें ध्यान रखना। एग्जाम्पल आपके सामने, what must लिखा हो या शुड लिखा हो, बात एक ही है। बी एडेड टू एक्स की पावर टू माइनस वाई की power two plus two x y two, उसके बाद गेट लिखा हो या ऑफ टेन लिखा हो, ठीक है, x square plus y square plus five x y, ये क्वेश्चन आपके सामने है। आपको क्या करना है, मैंने अभी बताया था सेकंड स्थान वाला, मतलब गेट के बाद जो नंबर होता है वो फर्स्ट पे लिखा जाता है, तो इस नंबर को मैं फर्स्ट पे लिख देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे लिख दिया एक्स की पावर टू प्लस वाई की power two plus five x y, ये लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे गेट से पहले जो नंबर लिखा होता है उसको क्या लिखना है, सेकंड स्थान पे, मतलब नीचे लिख दीजिए। क्या लिखा हुआ, x square minus y square. अब यहाँ पे ध्यान दीजिए एक्स की पावर टू वाला ही नंबर नीचे आ सकता है, ठीक है, जैसे यहाँ पे एक्स की पावर टू लिखा हुआ है तो यही नंबर नीचे आएगा, इसके जस्ट नीचे इसके आगे एक्स की पावर टू। उसके बाद वाई की पावर टू वाला नंबर आएगा, यहाँ पे माइनस वाई की पावर टू लिखा हुआ है तो यही नंबर इसके नीचे आएगा, वाई की पावर टू आ गया। उसके बाद एक्स वाई वाला नंबर आएगा, ठीक है, सेम वेरिएबल सेम पावर वाला नंबर नीचे आता है, ध्यान दीजिए। तो यहाँ पे plus two x y plus two x y आ गया ये। अब इसका क्या करना है आपको, इसका करना है माइनस, क्या करना है, माइनस करना है, subtraction करना है, ऐड मत कर देना क्योंकि यहाँ पे ऐड लिखा हुआ है, ऐड नहीं करना आपको, माइनस करना है। माइनस करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसका साइन चेंज करना पड़ेगा। माइनस करते समय हमें नीचे वाले का साइन चेंज करना पड़ेगा। इसके एक्स स्क्वायर वाले के आगे नंबर साइन कौन सा है, प्लस का साइन है, जिसके आगे कोई साइन नहीं होता प्लस का साइन होता है, तो यहाँ प्लस का साइन है तो नीचे हम क्या लगा देते हैं, माइनस का साइन लगा देते हैं। यहाँ पे माइनस का तो यहाँ पे प्लस का साइन आ जाएगा, यहाँ पे प्लस का तो यहाँ पे माइनस का साइन आ जाएगा। अब ये बीच वाले साइन नहीं माने जाएंगे, रिजेक्ट हो गए। एक्स स्क्वायर का जो साइन होगा वो माइनस का, वाई स्क्वायर का जो साइन होगा वो प्लस का, और यहाँ पे टू एक्स वाई का जो साइन माना जाएगा वो माइनस का माना जाएगा, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग हम सॉल्व करते हैं। कभी भी सेम नंबर होता है, कभी भी सेम नंबर होता है और साइन यहाँ पे होते हैं अलग अलग, तो वो कैंसिल आउट हो जाते हैं। समझ में आ गया। जैसे यहाँ पे two minus two same number हो गई, साइन हो गई यहाँ पे अलग अलग, तो ये कैंसिल आउट हो जाते हैं। तो इसी तरीके से ये दोनों कैंसिल आउट हो गए यहाँ पे। यहाँ पे देखिए वाई स्क्वायर के आगे प्लस का साइन है, वाई स्क्वायर के आगे प्लस का साइन है, माइनस का नहीं माना जाएगा, ध्यान रखना। ये कट गया यहाँ से, वाई स्क्वायर का प्लस का साइन है, तो दोनों को क्या करना, सेम साइन हमेशा प्लस की जाती है। अब इसके आगे कोई नंबर नहीं है तो इसके आगे क्या माना जाएगा, वन माना जाता है, समझ में आ गया, वन। तो इन दोनों को ऐड कर देते हैं, वन वन कितना हो गया, टू हो गया। तो यहाँ पे टू वाई की पावर कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी, समझ में आ गया।
ADDITION SUBTRACTION में नंबर को कैलकुलेशन किया जाता है, ठीक है, वेरिएबल वाले नंबर को कैलकुलेशन नहीं किया जाता, उसके साथ जो कोएफिशिएंट नंबर होता है, नंबर, नंबर को सॉल्व किया जाता है। यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 1 है, तो मैंने 2 लिख दिया और ये वेरिएबल सेम उतार दिया गया है यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पे भी ऐसे ही करना है आपको, सेम वेरिएबल है, ठीक है, सेम वेरिएबल को पहले उतार दीजिए, ये उतार दिया यहाँ पे, प्लस हो माइनस हो सेम वेरिएबल सेम उतरेगा। नंबर को कैलकुलेशन करनी है हमें, 5 के आगे प्लस का, 2 के आगे माइनस का, तो क्या करना, माइनस करना है, समझ में आ गया, माइनस करना, दो साइन अलग अलग हो गई, इसलिए प्लस का ये माइनस का, 5 में से 2 जाएगा, 3 आ गया, और बिग नंबर साइन आता है, यहाँ पे 5 बड़ा है तो यहाँ पे प्लस का साइन है तो प्लस का साइन आ गया। अब आगे कैलकुलेशन नहीं करनी, यही इसका आंसर आ गया है। उम्मीद करता हूं कि ये सॉल्यूशन आपको, ये तरीका आपको बहुत ही बेहतरीन लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए जितना हो सके। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत ही बहुत धन्यवाद।